हेलो एवरीवन, मैं नमन अग्रवाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आपने थंबनेल में देखा होगा यूपी पुलिस भर्ती 2023 कांस्टेबल की भर्ती है, कुल पद 35,000 से ज्यादा। सर ये बात सही है या गलत है? काफी टाइम से हम देखते हुए आ रहे हैं कि हम लोग इधर उधर न्यूज़ देखते हैं, हम लोग काफी बार ऑनलाइन देखते हैं कि कांस्टेबल की भर्ती आ गई है, लेकिन मैं नमन अग्रवाल आपको जो भी फैक्ट है वो मैं आपके सामने आज इस वीडियो में रखने आया हूँ। अभी हाल फिलहाल में हमारी टीम एक पेपर पढ़ रहे थे, पढ़ते ही रहते हैं, तो उसमें हमें एक कॉलम में ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, तो मैं उस सारी चीज़ों को आप सभी के साथ इस वीडियो में शेयर करने आया हूं। बाकी नोटिफिकेशन कब आएगा या नोटिफिकेशन आया है या नहीं आया है, आया है तो क्या आयु में बदलाव हुआ है, सिलेबस एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और अगर नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे इस वीडियो में। चलो, अभी हाल फिलहाल में हम लोग जब न्यूज़पेपर देख रहे थे तो उसमें ये लिखा हुआ आता है, यूपी पुलिस में 35,000 की भर्ती जल्द भेजा प्रस्ताव। प्रदेश सरकार पुलिस महकमे में फिर भर्तियां करने की तैयारी में है। इस बार पुलिस ने कांस्टेबल 35,000 से कुछ अधिक पदों पर, मतलब 35,000 प्लस ही होंगी, भर्ती की प्रक्रिया शुरू होना संभावित है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने भर्ती बोर्ड ने अधिकारियों के मुताबिक बोर्ड ने इसके लिए प्रशासन को प्रस्ताव भेज दिया गया है। शासन के से प्रस्ताव पर मोहर लगने के बाद अध्यादेश जारी होगा और उसके बाद भर्ती की प्रतिक्रिया शुरू हो जाएगी। ये एक न्यूज़पेपर के जाने माने न्यूज़पेपर कॉलम में आया हुआ है, तो उसमें मुझे लगा कि आप लोगों के साथ ये बात शेयर करनी चाहिए। पहली चीज, क्या नोटिफिकेशन आएगा? देखो, मैंने अभी लास्ट जब पेपर हुआ था तो मैंने और मेरी पूरी टीम ने, हमने बहुत सारी क्लासेस ली थी यूपी कांस्टेबल की, और आज यूपी कांस्टेबल में, और मैं बात करूं यूपीएसआई की मैं बात करूं तो काफ़ी हमारे जो स्टूडेंट हैं, मेरे छोटे भाई हैं बहन हैं, वो इस टाइम वहाँ पर हैं। उनसे कभी कभी बात होती है, मैं ये तो नहीं कहूँगा रेगुलर बात होती है, लेकिन उनसे कभी कभी बात होती है, तो उन्होंने भी कहा कि सर कांस्टेबल की वैकेंसी आएंगी, 90% चांसेस हैं कि आएंगी। आएंगी तो हमें तैयारी अभी से स्टार्ट करनी है। सबसे बेस्ट पार्ट क्या होता है इसमें जो होता है हमारा, आपको पता है 12th तक की होती है, ठीक है ना, और इसमें कोई ऐसा कोई परसेंटेज नहीं होती कि इतनी परसेंटेज चाहिए ही चाहिए। अगर मैं बात करूं आपकी क्वालिफिकेशन की, मैंने बात करी, एज की बात करूं तो एज जो होती है वो 18 से, अब जो नया पैटर्न आने के चांसेस जब हैं तो उसमें जो एज के चांसेस लग रहे हैं वो 18 से 22, मैक्स टू मैक्स 18 से 23, 18 से 23 तो होती है, लेकिन 18 से 22 के चांसेस लग रहे हैं। 18 से 23 होती है तो बहुत अच्छी बात है। मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं ये अजम्पशन बेस्ड जो डेटा आया है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। फीमेल्स की मैं बात करूँ तो 18 से 25 साल के बीच, तो इसमें ये सारी चीज़ें होती हैं। मैं बात करूं कि सर इसका पेपर का पैटर्न कैसा रहता है, तो पेपर का जो पैटर्न होता है उसके बारे में मैं बात करूंगा। इसमें जो रहता है वो जनरल साइंस रहता है, जनरल हिंदी रहता है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड रहता है एंड एबिलिटी और मेंटल एबिलिटी टेस्ट होता है। जो कुल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो 150 होते हैं।
तो ये सारा कुछ इसमें देखा गया है। इसमें फिजिकल टेस्ट भी होता है, क्योंकि जब पुलिस का एग्जाम होगा, कोई भी होगा, तो उसमें फिजिकल टेस्ट आपका होगा ही होगा। और देखो एक बात सुनो, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि हम लोग वेट करेंगे कि वैकेंसी आएंगी उसके बाद हम पढ़ाई शुरू करेंगे। मुझे बताओ, क्या हम लोग वेट करते हैं कि वैकेंसी आए फिर हम पढ़ाई शुरू करें या फिर हम रनिंग शुरू करें? अभी तो नहीं, खैर कुछ टाइम पहले दिल्ली पुलिस का पेपर हुआ था, तो उसमें कुछ स्टूडेंट थे, कुछ कहते दो थे, जो उन्होंने रनिंग तब स्टार्ट करी जब उनको लगा कि हाँ हमारा पेपर क्वालिफाई हो गया, रनिंग करनी चाहिए। तो रनिंग आपकी 15 या 20 दिन में रनिंग नहीं होती है। आपको लगेगा कि हाँ मेरा पहले पेपर क्वालिफाई हो जाए उसके बाद करूंगा, तो वो आप अपने और अपने आप को धोखा दे रहे हो और कुछ नहीं कर रहे हो। मैं ये भी नहीं कहूँगा परिवार वालों को दे रहे हो, because future आपका है, आपको बनाना है। वैकेंसी आएंगी, ये वाली बात सही है। और इन वर्स्ट केस, अगर खराब से खराब केस में वैकेंसी नहीं आई, मैं तो कह रहा हूँ ऐसा होगा नहीं, लेकिन दोनों साइड लेके चल रहे हैं। जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको कहोगे सर आप सिर्फ एक ही साइड ले रहे हो, वैकेंसी नहीं आई, तो आप अभी कमेंट बॉक्स में बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखोगे। लेकिन मेरा एक मानना है कि अगर वैकेंसी नहीं भी आई तो आपकी पढ़ाई वेस्ट जाएगी? बिल्कुल नहीं जाएगी। क्या आपकी जो दौड़ है, जो आपकी फिजिकल है, वो वेस्ट जाएगी? बिल्कुल नहीं जाएगी। आगे भी कई सारे मौके मिलेंगे। ज़रूरी कोई है कि हम यूपी कांस्टेबल के लिए रुके रहें, आगे यूपीएसआई का भी होगा, फिर एसएससी के माध्यम से भी दिल्ली पुलिस का होता है, और भी जीडी की वैकेंसी आती है। मैं अगर जीडी की वैकेंसी की बात करूं तो जीडी की वैकेंसी 1 जनवरी 2024 से स्टार्ट हो जाएंगी, because हमारा जो प्रेस का नोटिस है वो रिलीज हो चुका है, ऑफिशियल नोटिस ऑफिशियल साइट पे। तो मेरे दोस्तों बस मैं यही कहना चाहूँगा कि अभी से तैयारी शुरू कर दो। वैकेंसी जब भी आए हम तैयार हैं, हम फिजिकल के लिए भी तैयार हैं, हम रिटन के लिए भी तैयार हैं। और बात रही आयु सीमा की, आयु सीमा की जहाँ तक है 22, लड़कों की 22 या 23, लास्ट टाइम 23 थी, इस साल ऐसी न्यूज़ आ रही है 22 हो सकती है, अभी कंफर्म कुछ नहीं है जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है। कोई भी कह रहा है, कोई भी कुछ कहता है कि सर ऑफिशियल वो वैकेंसी आ गई, मुझसे बहुत लोग दिन में कई बार ही बोलते हैं सर ये आ गया वो आ गया, अभी हाल फिलहाल में एक नोटिफिकेशन आया था सर इसका नोटिफिकेशन आ गया। मैं सबसे पहले काम उसकी ऑफिशियल साइट पे जाता हूँ, चेक करता हूँ आया है या नहीं आया है। मेरा इस वीडियो के पीछे बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप लोगों को अवेयर करा दूं, वैकेंसी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। न्यूज़पेपर में भी आ गया, मेरे सोर्सेज हैं उन्होंने भी मुझे बताया कि वैकेंसी आने के चांसेस हैं। तो हमें पढ़ाई स्टार्ट करनी चाहिए, हमें रनिंग स्टार्ट करनी चाहिए। और पढ़ाई और रनिंग तो ऐसी चीज़ है वेस्ट जाएगी नहीं। आप अगर रनिंग कर रहे हो तो आपको किसी जिम विम की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, वो खुद ही इतना आपको आप आजकल आपने देखा होगा इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है लोगों को, जवानी में इतनी प्रॉब्लम हो गई है, तो रनिंग आप कर रहे हो, ऑब्वियसली बात सुबह उठ के रनिंग करोगे तो कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा। दूसरी बात मैं करूँ पढ़ाई की, आपको अगर आपने कांस्टेबल सोचा है तो यहीं तक की सोचना, अभी जीडी की वैकेंसी आएंगी, अभी आगे अगर मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, बढ़िया करूँगा ग्रेजुएशन, तो मेरे पास यूपीएसआई के चांसेस है, दिल्ली पुलिस के चांसेस हैं। तो इसलिए कभी भी ये मत सोच के करना कि ये पढ़ाई बेकार जाएगी, कभी नहीं जाती है पढ़ाई बेकार, नॉलेज कभी भी बेकार नहीं जाती है। तो चलता हूँ मेरे दोस्त, जब भी कभी हमें वैकेंसी यहाँ पे आती है तो सबसे पहले आपको हम बताएंगे, उसके पूरी तैयारी कराने की जिम्मेदारी हमारी है, सारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताने की जिम्मेदारी हमारी है। आप बस बने रहिएगा। और मेरी क्लास चल रही है रात को 8 बजे, वो क्लास सभी एग्जाम के लिए है, चाहे वो SSC हो, चाहे वो दिल्ली पुलिस हो, चाहे वो आपका UP police हो। और वो क्लास अगर आपने कर ली तो बैंकिंग को मैं बात नहीं कर रहा, बैंकिंग की मैथ्स अलग होती है, बैंकिंग की मैथ्स के अलावा आप उस क्लास से बहुत अच्छे से मैथ्स सीख जाएंगे। आप जिसकी पेपर की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपकी वो मैथ्स बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो चलता हूँ इसी बात के साथ, मैं नमन अग्रवाल आपसे विदा लेता हूँ। Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद।